हेलो यारों, आशा करता हूँ कि आप बहुत बेहतर हैं and now you are preparing a fresh. बहुत प्यारे ढंग से आप लोग एक बार चीज़ों को समझ चुके हैं, अब्जॉर्ब इन कर चुके हैं। Now you are all planning ahead. कैसा है यार, जब भी रिजल्ट आएगा step one is always going to be to gulp in the result. क्या आपको सबसे पहले रिजल्ट को गल्प इन करने की आवश्यकता है? क्या मेरा ये मानना है कि जो व्यक्ति एग्जाम क्लियर नहीं कर पाया है वो बिल्कुल अनडिजर्विंग था? बिल्कुल भी नहीं है ऐसा। इंडिया का exam structure is such that अगर किसी व्यक्ति के 900 में से 450 आए हैं तो वो बादशाह है, वो किंग है, वो राजा है। और उस किसी के अगर 449 आए हैं तो वो कुछ भी नहीं है। That is unfortunately the examination pattern. But what we have to understand is that जितने सी एस सी एस अभी हैं, जितने प्रोफेशनल कोर्सेज करके आगे बढ़ने वाले लोग, ये सब लोग इसी प्रोसेस से गो थ्रू करके इसी प्रोसेस का हिस्सा कर, बन के गए। यहां तक कि कोई भी आज आप आईआईटी ले लो, आईआईएम ले लो, आप कहीं भी लो, एंट्रेंस एग्जाम में जो कट ऑफ है, जो व्यक्ति कट ऑफ के इस तरफ है एक नंबर से भी वो अंदर है, जो कट ऑफ के एक नंबर इधर है वो बाहर है। एक क्वेश्चन से उसके कॉलेज में एडमिशन होने नहीं होने का डिपेंडेंट कर, डिपेंड करता है। सो, इसका मतलब तो नहीं कह सकते ना कि ये एकदम जबरदस्त है इन टर्म्स ऑफ नॉलेज, और ये नहीं है। बट अनफॉर्चुनेटली हमारा स्ट्रक्चर यही है कि ये इधर आ गया वो बादशाह, इधर आया वो नहीं हो पाया। बट हम ये कदापि नहीं कह सकते कि जो 450 आया वो नॉलेजेबल और जो 449 है वो नॉलेजेबल नहीं है, ये हम बिल्कुल भी नहीं कह सकते। बस थोड़ी और पॉलिशिंग की जरूरत है और हमको फटाफट से इधर से निकल के इधर निकलना चाहना। एक बहुत अहम चीज जो हर प्रोफेशनल एग्जामिनेशन टेस्ट करता है वो है आपका पेशेंस। तो just keep your calm, prepare hard and you are going to be this side very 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 soon. Just have that faith. ठीक है यार, तो स्माइल करना है बहुत अच्छे से, मेहनत करनी है, और जैसे कि एक पॉपुलर मूवी ने भी कहा ही सही, रीस्टार्ट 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 रीस्टार्ट। तो खुद को मोटिवेट करने के लिए आप चाहो तो सबसे पहले तो खुद के लिए समझ लो इस बार का मोटो ही क्या है, रीस्टार्ट। कभी क्या करना है हमको, we have to restart the preparation and we have to get that side of this marking line. और बिल्कुल आ जाएगा, बिल्कुल अच्छे से हो जाएगा, एकदम निश्चिंत रहना है। कुछ छोटी मोटी चीजें इनका ध्यान रखना है। सबसे पहली चीज तो हाँ यार, रिविजन्स अमेंडमेंट्स की आप बिल्कुल भी चिंता मत करो, बिल्कुल भी चिंता मत करो। I will be extra focusing on those areas जिसके मेरे रिवीजन लेक्चर्स यूट्यूब पे नहीं है। तो जो बच्चे ऑलरेडी रिवीजन लेक्चर्स देख भी चुके हैं, बिल्कुल निश्चिंत रहो, आप उनसे रिवीजन करते रहो। मैं और बेहतर और नए टॉपिक्स जो नहीं थे उनके भी रिवीजन इस बार आपके लिए प्लान करके ले आऊंगा। यूट्यूब पे I try my level best कि आपको ज्यादा से ज्यादा क्वालिटी कंटेंट मिल जाएगा। तो just stay calm about it and मस्ती जो है उससे आप प्रिपरेशन करते रहिए, और कंटेंट भी आपके लिए आ रहा है। यूट्यूब पे हमारे दो चैनल हैं, एक हमारा मेन चैनल है इंस्पायर अकेडमी, सारे के सारे रिवीजन वीडियोस वहीं पे आते हैं। तो आप इंश्योर करो कि आप उस पर सारे रिवीजन वीडियोस देख लेते हैं। और यहाँ पर मैं Shubhamm Sukhlecha, यहाँ पर मैं सिर्फ आपसे बात करने के लिए अगर आता हूँ तो मैं यहाँ पर आता हूँ। तो मुझे आपको कोई मैसेज देना है, कुछ बात करनी है आपसे, तो मैं यहाँ पर आता हूँ। अदरवाइज सारे रिवीजन वीडियोस वहीं पर आते हैं। इंश्योर कि आप वहाँ पे सारे प्रॉपर रिवीजन वीडियोस देख रहे हैं, ठीक है। फर्दर मैं टेलीग्राम चैनल्स वगैरह पे सब पे आपको प्लेलिस्ट भी दे दूंगा। टेलीग्राम चैनल भी आपको मिल जाएंगे आराम से, एक इंस्पायर अकेडमी के नाम से और एक Shubhamm Sukhlecha मेंटोरशिप के नाम से। सारे रिवीजन लेक्चर्स की प्रॉपर प्लेलिस्ट बना के भी आपको मिल जाएगी इन सम टाइम। तो एकदम निश्चिंत रहो आप लोग, ठीक है, इस चीज को लेकर। अब यारा जो मेजर पॉइंट्स हैं जो आपसे डिस्कस करने के लिए आया हूं, सबसे पहला, सर एग्जाम किसी कारण से क्लियर नहीं हो पाया, now how many groups to write, आखिर में कितने ग्रुप लिखूं? My answer to that is try and ensure that you are writing all the groups. अगर आप प्रोफेशनल्स में हैं, आपके तीनों ग्रुप बाकी हैं, तीनों दीजिए, दो ग्रुप बाकी हैं, दो दीजिए। एग्जीक्यूटिव में हैं आप तो आप दोनों ही ग्रुप दीजिए। तो आपको सारे ग्रुप रखने की कोशिश करनी है, प्रोवाइडेड आपकी क्लासेस हो चुकी है, पढ़ाई हो चुकी है। हाँ, आपकी क्लासेस ही बाकी है तो आपको अपने हिसाब से कॉल लेना पड़ेगा कितनी क्लासेस बाकी है। अगर क्लासेस हो चुकी है और आपने दिसंबर में भी तीनों ग्रुप दिए थे या एग्जीक्यूटिव के दोनों ग्रुप दिए थे एंड you are prepared, आपने एक बार एग्जाम में पूरे प्रिपरेशन से दे चुके हो, अब आपको वापस देना है, तो don't think this कि मैंने शायद दो ग्रुप दिया था इसलिए नहीं हो पाया, अब मैं एक ग्रुप देता हूँ, मैंने शायद तीनों ग्रुप दिया था इसलिए नहीं हो पाया, अब मैं एक दो ग्रुप देता हूँ। ये प्लान मत रखो, try and write all the three groups. Examinations काफी अनसर्टेन रहते हैं, हमको पता नहीं रहता है कि कब कौन सा चेंज, कौन से सब्जेक्ट का इस बार पेपर डिफिकल्ट आ जाएगा, कौन सा ग्रुप में कम ज्यादा आ जाएगा, you don't know. तो आपको अपनी तरफ से पूरी तैयारी से देना है। जिन बच्चों के क्लासेस पेंडिंग है वो अपना एक अलग कॉल ले सकते हैं, लेकिन अगर आपके क्लासेस वगैरह हो चुके हैं और अच्छे से पढ़ाई एक बार, एक बार भी हो चुकी है तो जी जान से दीजिए all the groups in this examination. बिल्कुल उसको लेकर डाउटफुल नहीं रहना है, पूरे कॉन्फिडेंस से देना है। June is going to June, June can strongly be your last attempt if you are giving your 100%. तो बस जी जान से देना है, ठीक है ना। तीसरी चीज जो बहुत सारे बच्चों का एक सवाल था कि sir how to restart the preparation, कि सर हम प्रिपरेशंस को रीस्टार्ट कैसे करें। सोच लिया कि प्रिपरेशंस करनी है, पर इन प्रिपरेशंस को वापस शुरू कैसे करें। I understand उन्हीं किताबों से, उन्हीं चीज़ों से वापस पढ़ना, एंड स्पेशली वो बच्चे जिनका मार्जिन कुछ पाँच दस मार्क्स, दो मार्क्स, दस मार्क्स, पंद्रह मार्क्स का रह गया, उनके लिए तो और कठिन है। जिन बच्चों का मार्जिन थोड़ा सा ज़्यादा है उनके लिए फिर भी ठीक है, they understand that they have to work harder और चीज़ें पढ़नी है, शायद कोई टॉपिक छोड़ा होगा वो टॉपिक पढ़ना है, कोई चीज़ अच्छे से नहीं समझी होगी उसको समझना है। लेकिन स्पेशली वो बच्चे जिनका मार्जिन काफ़ी कम रह गया है उनको वही बुक से वापस पढ़ने में थोड़ी परेशानी होती है। I understand that, पर खुद को ये समझाना है यार कि हमारे और हमारे अटेम्प्ट के बीच में आपका खुद का माइंड या कोई इंपेडिमेंट ऐसा आप ही का कोई विचार बीच में नहीं आना चाहिए कि मुझे वापस पढ़ने का मन नहीं है, ये सब नहीं आना चाहिए। एकदम क्लियर थॉट से प्रिपरेशन करना। एक चीज जो आपकी हेल्प करेगी that is Test series, join any test series, जहां अपना दिल लगता है वहां पे ज्वाइन कर लो, कोई परेशानी नहीं है, but ensure that you have a test series with you. Test series ऐसी जो आपके सिलेबस को कुछ तीन चार हिस्सों में डिवाइड करती हो। आपके पोर्शन नंबर वन का टेस्ट है, फिर पोर्शन नंबर टू का टेस्ट है, पोर्शन नंबर थ्री का टेस्ट है, फिर फोर का टेस्ट है। आप टेस्ट सीरीज के माध्यम से अगर प्रिपरेशन शुरू करोगे तो आपकी बेहतर प्रिपरेशन होगी। और अभी ही ले लो, जिनका एकदम दिल नहीं लग रहा है पढ़ाई में, अभी से टेस्ट सीरीज लेके प्रिपरेशन शुरू कर दो। अगर आप टेस्ट सीरीज से प्रिपरेशन करते हो तो आपकी ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड प्रिपरेशन होगी। आपको ये नहीं लगेगा कि एग्जाम कुछ दो महीने दूर है, तीन महीने दूर है, अरे मेरा एक टेस्ट तीन दिन बाद है, तो you will study more. तो ये एक और अच्छी स्ट्रैटेजी है जिससे अपनी प्रिपरेशन को शुरू कर पाओगे, रीस्टार्ट कर पाओगे। ठीक है, तो एकदम स्माइलिंग फेस रखना है और रीस्टार्ट कर देना है using this. This might really help. इसके बाद में यार रिजल्ट आने के बाद में बहुत लोगों से मिला मैं, और एक मुझे जो प्रॉब्लम समझ में आई बहुत सारे बच्चों की, वो ये आ रही है कि जीवन में कुछ भी अगर कठिन हो गया आपके साथ, कुछ बहुत ही डिफिकल्ट हो गया आपके साथ, एवरी स्टूडेंट is different, तो हर एक व्यक्ति क्या गो थ्रू कर रहा है, उसके परिवार में क्या चल रहा है, उसके दिमाग में क्या चल रहा है, कोई इमेजिन नहीं कर सकता what a person is going through. So what I suggest you is, अगर आपको लग रहा है कि आपकी थाली में इस समय पे बहुत सारी चीजें साथ में आ गई है, सब प्रॉब्लम आप ही के साथ आ गई है, सब कुछ आप ही के साथ हो रहा है, तो क्या करो यार, कुछ भी हो सकता है। एक बच्चे से बात हो रही थी, उसके घर पे उसके पेरेंट्स में बहुत फ्रीक्वेंट फाइट होती रहती है, तो उसको समझ नहीं आता वो किस चीज़ पे ध्यान दे। एक बच्चे से बात हो रही थी, उसके घर पे उसके ग्रैंडफादर ग्रैंड मदर कोई एक व्यक्ति थे जो बहुत ही ज़्यादा बीमार है, तो उनकी देख रेख में उसका समय चला जाता है। कोई और व्यक्ति है, उसके कुछ और इश्यूज हैं, किसी स्टूडेंट के कुछ और इश्यूज हैं। एक चीज़ समझो, अगर हमें अभी किसी भी हालत में जून निकालना है तो हमें अपनी थाली से ये सब चीज़ों को दिमाग से बाहर निकालना पड़ेगा। थाली मतलब ये आपका दिमाग है, अपने दिमाग से सब चीज़ों को निकाल के और अभी के लिए you have to focus on exam. ये सब चीज़ों को दिमाग से निकालना है। दिस थाली is your दिमाग। तो एंश्योर कि इस थाली से आप हर चीज़ को साइड में निकालो and the focus should be only on examination. और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये चीज़ें अहम नहीं है, चीज़ें बहुत अहम है। अगर अपने घर में कोई बीमार है तो उसका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अगर अपने घर में किसी कारण से कुछ झगड़ा हो रहा है तो उसमें अपनी तरफ से मदद करना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको अपना एक्टिव पार्टिसिपेशन देने के लिए मना नहीं कर रहा, आप करिए जो करना है, अपने दिमाग से उसको निकालो। जैसे कि दिन भर में आपसे दो घंटे घर में काम करने की अपेक्षा की जा रही है, तो आप दिन भर ये मत सोचो ना कि दो घंटे काम करना है, दो घंटे काम करना है। आप गलती क्या कर रहे हो, आप थ्रू आउट the day दिमाग में ले रहे हो अरे मैं पढ़ाई कैसे करूंगा, मुझे दो घंटे तो वो करना है। अपने दिमाग से बाकी सब चीजें निकाल दो, अपने दिमाग में एग्जाम तक सिर्फ एग्जाम के बारे में सोचो। मान लीजिए आपको दो घंटे उठ के कुछ करना भी पड़ रहा है तो वो दो घंटे उस काम में लगा दो, कोई बात नहीं, लेकिन जब वापस आ जाते हो then you have to get back to studies. ये कठिन है, ये आसान नहीं है। आप कोई ऋषि मुनि थोड़ी ना हो कि आप लोग एकदम से दिमाग से कुछ थॉट को निकाल ही दोगे। It is difficult, but if you do this it will really help you acing through the examination.
और कुछ परेशानियाँ ऐसी होती है जिनको आप एक महीने, दो महीने, छह महीने में सॉल्व नहीं कर सकते। अगर आपको अपने माँ बाप के लिए कुछ करना भी है तो आपको एक विजन चाहिएगा तीन चार साल का। तीन चार साल बाद आप कुछ बहुत बड़ा कर पाओगे। लेकिन अगर आप अभी भी शॉर्ट टर्म गोल्स को भी अचीव नहीं कर पा रहे हैं तो वो लॉन्ग टर्म गोल्स को भी अचीव करना कठिन हो जाएगा। तो शॉर्ट टर्म में हो सकता है कि आप बहुत प्रोडक्टिव कुछ नहीं कर पा रहे हो उनके लिए, लेकिन अभी के लिए आप जो ये मेहनत ही कर रहे हो कि लॉन्ग टर्म में उनके लिए बहुत कुछ कर लेगा। तो don't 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 worry too much about it. अपने थाली से ये सब निकाल लो भी and just focus on examination. और अगर मान लो कुछ बहुत ही ज्यादा जरूरी है तो फिर आप एग्जाम्स को साइड में रख के पूरा उस पर फोकस दो, ये भी चलेगा। कोई स्टूडेंट है जिसका बहुत ही ज्यादा बैक पेन का एक्सट्रीम इशू है, मत दो June attempt, it is okay, पूरा फोकस करो अपने हेल्थ पे, because health आपके साथ जीवन भर रहने वाला है। Then also it is okay. तो अपने थाली से जो कम इंपॉर्टेंट चीजें उनको साइड में रखो अपने दिमाग से और फोकस करो ऑन the main thing. 99% बच्चों के लिए मेन चीज अभी ये होनी चाहिए एग्जामिनेशन। तो 99% बच्चों को फोकस करना है ऑन एग्जामिनेशन। बच्चे बच्चे अपने अपने हिसाब से इंपॉर्टेंट, जो 1% बच्चे हैं जिसके लिए कोई और अहम चीज है अभी, तो उस पर फोकस करें, it is perfectly fine. But आपको अपने दिमाग को क्लियर करना पड़ेगा, आराम से बैठो और ये सोचो कि जो चीज आपके कंट्रोल में नहीं उन चीजों के बारे में सोच के आप वैसे भी क्या कर लोगे। तो अपने दिमाग को फ्री करो, free up the space and then focus on examination. There is nothing that you can not clear. इतने सालों से हजारों बच्चों को पढ़ाने के बाद में एक कंक्लूजन ये है, आप कभी नहीं कह सकते कि ये स्टूडेंट ऐसा कर ही नहीं पाएगा और ये तो पक्का कर ही लेगा। Result surprises everyone in every attempt. एक बच्चा है जो शायद क्लास में छह महीने रहा और एक शब्द भी नहीं बोला और वो सीधा रैंक फोड़ के आ गया। You never know कि कौन सा बच्चा कब क्या करके आ जाए। तो आप खुद को भी अंडर एस्टिमेट मत करो, आप बस अपने दिमाग को क्लियर करो, अपनी थाली से सब चीजों को निकालो and just focus on the examination, you will be able to kill it. ठीक है गुंडे, तो ये बहुत अहम चीज है, इस पे ध्यान दो। और बाकी तो ठीक है यार, बाकी I think कुछ बड़ी परेशानी की बात नहीं है। एक लास्ट पॉइंट ऐसा है, अगर कहीं पे भी कुछ परेशानी है यार और आपको लगता है ना परेशानी है, तो इस वीडियो के नीचे भी आप कमेंट कर सकते हो। लेकिन उसके पहले switchover की मैं बात कर लेता हूँ। switchover पे मेरा ओपिनियन दे देता हूँ, तो पहले आप इसको अच्छे समझ लो। पहले तो switchover पे लेके जो मैं समझा रहा हूँ वो समझ लो। उसके बाद में एक यूट्यूब पे ऑलरेडी वीडियो है, वो मैं इसके डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। हमने थोड़े दिन पहले मैंने आपको जैसे कि कहा था, हम लोगों ने एक ये जूम मीट की थी जो यूट्यूब लाइव भी था, जिसमें बहुत सारे बच्चों ने सवाल पूछे थे switchover रिलेटेड और उस पर हमने गाइड किया था। ऐसे जूम सेशन और भी आने वाले हैं, ठीक है। तो आप मस्ती से उनको भी देखोगे तो आपके प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। एक जूम सेशन में अगर हमने 20 बच्चों की भी प्रॉब्लम को सॉल्व किया है तो वो साथ में 2000 बच्चों की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, क्योंकि सिमिलर इश्यूज ही हर एक बच्चा फेस करता है ना। And when we guide we give the reason also कि हम ये क्यों कह रहे हैं, तो हर एक स्टूडेंट उससे बहुत कुछ गेन कर पाता है। तो वो अगर आप यूट्यूब वीडियो देखेंगे तो switchover रिलेटेड आपको बहुत हेल्प होगा। बट आपको रफ गाइडेंस ही देता हूँ। मेरे हिसाब से नॉर्मल केस में आपको switchover के बारे में नहीं सोचना चाहिए अनलेस आप किसी स्पेशल केस में फिट इन होते हैं, जैसे कि आपने अभी तक क्लासेस ही नहीं लिए, आपने अभी तक पढ़ाई ही नहीं की है, then you can think of switching over. या फिर आपके एग्जाम्पशंस हैं बहुत सारे, then you can think of switching over. तो नॉर्मल केस में अगर आपने एक बार अच्छे से दोनों ग्रुप देके एग्जाम दिया था, तीनों ग्रुप का एग्जाम दिया था और आप किसी कारण से दिसंबर में क्लियर नहीं हो पाए, then I think you should write in the current curriculum only. Current curriculum में देखिए एग्जाम फोड़िए और जून का अटेम्प्ट तो उसके बाद में देखेंगे क्या करना है। बट अभी तो I think switchover को रिलेटेड जनरली बच्चों को नहीं सोचना चाहिए। अगर आप किसी एक्सेप्शनल केस में फिट नहीं होते, जैसे कि आपने क्लासेस ही नहीं ली, आपने पढ़ाई नहीं की उनकी, तो आप फिर न्यू की शुरू कर दो। या फिर आपके बहुत सारे एग्जाम्पशंस मिल रहे हैं आपको, आपने कोई एग्जाम क्लियर कर दिया और आपको बहुत सारे एग्जाम्पशन मिल रहे हैं न्यू में, तो आप विचार कर सकते हैं। That YouTube video will help you. वो इंस्पायर अकेडमी के चैनल पे ही है और उसको मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। switchover के लिए ये बात समझ लो जो मैंने कही और वो यूट्यूब वीडियो देख लो, that will help. Further हम और भी जूम सेशन प्लान कर रहे हैं, उसके लिए ensure that you are on the Telegram channels. हमारे टेलीग्राम चैनल्स पर आओ, हम वहां पे लिंक भेज देते हैं, आप पहले से उसके अंदर खुद भी अटेंड करके अपना क्वेरी पूछ सकते हो। और अगर आप खुद भी अटेंड नहीं कर पाते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बाद में भी उसको देखेंगे तो जो बच्चों ने उनकी क्वेरीज पूछे हैं, उनके आंसर्स दिए हैं with reason, that will really help you. देखो यार, ऐसा है कि at the end of the day exam तो बच्चे आप ही को क्लियर करना पड़ेगा, ये बात तो तय है, ठीक है। लेकिन जो जो आपको लगता है कि हर्डल्स हैं, सबसे पहले उन सारे हर्डल्स को अरेंज करते हैं, उन हर्डल्स को हैंडल करते हैं, हर्डल्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। Once you discuss about the hurdle, and में भागना तो आपको ही है। आपको नाव में बिठा देंगे, आपको हाथ में वो आपका, अ, रोटेट करने के लिए दे देंगे, but at the end of the day rotate तो आप ही को करना पड़ेगा, एफर्ट्स तो आप ही को लेने पड़ेंगे। आप देख लो इस बार के रिजल्ट की बात करते हैं, I think कितना सेवन के आसपास ऑल इंडिया रैंक्स है। Hundreds of students have become C S this time, in मतलब इनन्यूमरेबल एग्जाम्पशंस हैं। एट्टी मार्क्स आए हैं स्टूडेंट के हाईएस्ट फंडिंग के अंदर, सेवेंटी फाइव मार्क्स आए हैं आईबीसी ओपन बुक के अंदर। ये एक हिस्सा है रिजल्ट का। रिजल्ट का एक दूसरा हिस्सा भी होगा दैट बहुत सारे बच्चे क्लियर नहीं कर पाए। रिसोर्सेज मोर और लेस सेम थी, रिसोर्सेज मोर और लेस सेम थी, तो अब हमें कोशिश करनी है कि अब हम हमारे प्रिपरेशन को और पॉलिश कैसे कर सकते हैं। We have to try to polish our preparation and then go ahead. तो अभी मस्ती से पहले रिजल्ट को गल्पन करो अच्छे से, फिर हर्डल समझो कि आपके और क्लियर करने में क्या-क्या हर्डल्स हैं, आपकी प्रॉब्लम क्या-क्या है, और उसके ऊपर धीरे-धीरे काम करके और फिर एक रफ प्लान बनाओ and then start ahead. Try and follow all of these things. मेरी तरफ से आपको ये सिंपल सा ऐसा अश्योरिटी रहेगी कि आपके लिए टॉप नॉच रिविजन्स यूट्यूब पे रहेंगे। जो टॉपिक्स यूट्यूब पे भी अवेलेबल नहीं भी हैं, I will ensure कि मैं उसके रिविजन्स लूं और आपके लिए लेकर आऊं।
आपके लिए सारे सब्जेक्ट्स के अमेंडमेंट्स अवेलेबल रहेंगे। हर वो रिसर्च जो आपको एग्जाम क्लियर करने के लिए चाहिए मोस्ट लाइकली आपके लिए अवेलेबल होगी। आप अगर ड्राइविंग स्टूडेंट है तो वहाँ पे रहेगी, नहीं तो यूट्यूब पे जो बच्चे हैं उनके लिए यूट्यूब पे रहेगी। कोशिश रहेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आपके लिए अवेलेबल की जाए। बट यार जस्ट सबसे पहले अपने माइंड को क्लियर करो और प्रेम से प्रिपरेशन को शुरू करो। I think nothing will be able to stop you then, right? Have faith, you will be able to clear. Keep smiling and keep working hard. खूब खूब पढ़ो एंड खूब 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 आगे बढ़ो। कोई भी अगर सवाल आपके दिमाग में है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो। आई ट्राई कि हेल्पिंग हैंड का तीसरा एपिसोड में लेकर आऊँगा तो उसके अंदर उन इश्यूज को एड्रेस कर लूँ। Please take care of yourself. All the best.